हेलो बच्चों, नमस्कार। आप सभी का स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में आज हम बात करेंगे राजस्थान ptet 2 years and 4 years के बारे में। तो काफ़ी बच्चों के कमेंट आए हैं कि सर हमारा बीएड जो फाइनल ईयर का है या जो सॉरी जो मतलब कि जो ग्रेजुएशन का है यानी बीए बीएससी बीकॉम है, उनका कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिनका अभी तक फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आया है और कुछ ऐसे भी स्टूडेंट हैं जिन्होंने जाति प्रमाण पत्र या मूल निवास जो प्रमाण पत्र है वो उनका अभी तक नहीं बना हुआ है। तो उनको लेकर के हम बात करेंगे। साथ ही इस वीडियो में हम बात करेंगे यानी कि ये डॉक्यूमेंट है वो उनके अभी तक है वो अभी बने नहीं है, तो इनको लेकर के मैं यहाँ पर आपको ये कंफर्म कर देता हूँ कि इस वीडियो में हम बात करेंगे इनकी एग्जाम, इनकी जो डेट है वो उनके बारे में बात करेंगे, यानी क्या इनकी जो डेट है वो आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, यानी जो फीस भरने की डेट है और रिपोर्टिंग की जो डेट है यहाँ पर जो है ये क्या आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, इसके बारे में हम कंप्लीट जानकारी आपको देने वाले हैं। वीडियो को पूरा एंड तक देखना है ध्यान से, और साथ ही साथ हम इसमें वीडियो में बात करेंगे इनके जो कंप्लीट जो डॉक्यूमेंट है वो आपको कब तक जमा करवाने हैं और आपका एडमिशन है वो कब तक कंफर्म किया जाएगा, कंप्लीट जानकारी हम देने वाले हैं ये इस वीडियो में। ठीक है, बिना किसी देरी के सेशन को स्टार्ट करते हैं। सेशन को स्टार्ट करने से पहले राजस्थान पीटीटी और बीएसटीसी को समर्पित ये अपना यूट्यूब चैनल, आप सभी जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो बिना किसी देरी के आज के सेशन को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर हम ये देख सकते हैं कि अलॉटमेंट आफ्टर फर्स्ट काउंसलिंग, यानी यहाँ पर दोस्तों आपको बताया गया था कि आपका जो कॉलेज आवंटित जो होगा वो 27 तारीख को होगा, उन्होंने ऐसा बताया था। लेकिन ये जो 2 ईयर वाला है उन यानी जो 4 ईयर के हैं यानी जो 4 वर्षीय बीएड वाले हैं उनका तो 28 तारीख को जारी कर दिया गया था, लेकिन जो 2 साल वाले जो बीएड वाले हैं उनका जो 27 तारीख को यह जारी ना करके यह 30 तारीख को किया था, यानी 3 दिन इनका बाद जारी किया गया था। तो इनको लेकर कंप्लीट हम जानकारी देने वाले हैं। साथ ही अगर बात करें दूसरा यहाँ पर एक और मोस्ट पॉइंट आता है और वो ये आता है बाईस हज़ार रुपये फीस डेट के बारे में, यानी 28 से लेकर के आप दो अगस्त तक भर सकते हैं। इसमें ये इसमें डेट बताई गई है, लेकिन आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। जो बाईस हज़ार रुपये फीस भरने की जो लास्ट डेट है वो आपकी बढ़ सकती है, ये बढ़ भी नहीं सकती है, ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है। लेकिन मैं यहाँ पर आपको कहना चाहता हूँ कि 101% यानी 101% आपकी जो डेट है यहाँ पर 28 तारीख ये बढ़ जाएगी। यानी अगर बात करें तो ये आपको 2 अगस्त से पहले पहले आपको पता चल जाएगा। ठीक है, अभी तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है, लेकिन फिर भी अगर मैं यहाँ पर कह सकता हूँ क्योंकि बढ़े बढ़ने का कारण ये है कि अभी तक काफ़ी बच्चों ने अगर बात करें तो लगभग 20% भी बच्चों ने अभी तक बाईस हज़ार रुपये की फीस है वो जमा नहीं किया है। कारण ये है कि एक तो उनके पास में जो डॉक्यूमेंट वगैरह है वो अनकम्प्लीट है, यानी जैसे जाति प्रमाण पत्र है, मूल निवास है, या कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका फाइनल ईयर का रिजल्ट भी नहीं आया, और कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनकी मार्कशीट भी नहीं है फाइनल ईयर की। तो उनको लेकर के यहाँ पर जो डिपार्टमेंट है उन्होंने कहा है कि उनकी जो डेट है वो आगे भी आपकी बढ़ जाएगी, आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है। दूसरी बात यह है कि आपका इन्होंने बताया कि 28 तारीख को आपको है वो आप फीस जमा कर सकते हैं, लेकिन इसमें इन्होंने शेड्यूल अभी तक चेंज नहीं किया है। इसका कारण ये है कि शेड्यूल चेंज नहीं किया था, यानी कि इन्होंने जो आप जो रिजल्ट सॉरी जो आपका अलॉटमेंट लेटर है वो आपका 30 तारीख को जारी किया था। तो बाईस हज़ार रुपये की बच्चा फीस कैसे जमा करेगा 28 तारीख से, तो आपको पता ही है इनका शेड्यूल अभी बहुत ही जल्द इनका चेंज होने वाला है। मैं आपको अभी तक कन्फर्म तो डेट नहीं हुई, लेकिन आप लगभग दस अगस्त या पंद्रह अगस्त तक है आप वो बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस जमा कर सकते हैं। लेकिन जैसे इनका नोटिफिकेशन आएगा ऑफिशियल हम आपको बता देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। नेक्स्ट दोस्तों यहाँ पर एक और यहाँ पर रिपोर्टिंग जो आपकी है ना कॉलेज में इनकी डेट को लेकर के भी बताया गया है। तो इनकी डेट लास्ट तीन अगस्त बताई गई है, लेकिन आपको फीस जमा करने के बाद में जल्दी से इनकी रिपोर्टिंग भी कर सकते हैं, लेकिन इनकी डेट भी आगे बढ़ सकती है। आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, आपकी डेट कन्फर्म आगे बढ़ेगी हंड्रेड एंड वन परसेंट मैं आपको कहता हूँ। और अप्रूव्ड मूवमेंट की जो डेट है वो भी आपकी आगे बढ़ेगी, टेंशन लेने की बात नहीं है। अब हम बात करते हैं कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनकी अभी तक जो फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आया, उनको बाईस हज़ार रुपये की फ़ीस जमा करवानी है या नहीं करवानी है। तो एक बार तो आपको वेट करना है जब तक, तब तक कि आपका रिजल्ट फाइनल ईयर का नहीं आए तब तक आपको क्या करना है, वेट करना है। और अगर आप वेट नहीं करते हैं, फीस जमा कर देते हैं तो आपका फीस एक भी रुपया वापस मिलने की बिल्कुल पूरी संभावना आपकी नहीं रहती है। तो आप वो फीस जमा नहीं करवाएं जब तक आपका फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आए। अगर आपका फाइनल ईयर का रिजल्ट पीटीटी या इसमें जो यहाँ पर शेड्यूल दिया गया है और इनकी डेट आगे बढ़ जाती है, तब तक अगर आपका आ जाए तो ठीक है, अगर नहीं आए तो आप फीस जमा मत करना, आपसे अगले साल में वो दोबारा एग्जाम दे देना, ठीक है। इस प्रकार। और कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिनकी मार्कशीट फाइनल ईयर का रिजल्ट तो आ चुका है लेकिन उनकी मार्कशीट अभी तक नहीं आई है ओरिजिनल, तो उन बच्चों को क्या करना, घबराने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप चाहते हैं तो आपको क्या करना, जो आपका जो यूनिवर्सिटी है यानी कॉलेज में इनकी जो अभी तक लेट आएगी, आपको यूनिवर्सिटी में जाना है। जिस यूनिवर्सिटी में अगर आप जैन जय नारायण व्यास से हैं तो जोधपुर में चले जाइए न्यू कैंपस में। अगर राजस्थान यूनिवर्सिटी से हैं तो राजस्थान यूनिवर्सिटी जयपुर चले जाइए। अगर एम एल एस यू से हैं तो वहाँ पर आप चले सकते, जहाँ वहाँ पर आप जा सकते हैं। और वहाँ यूनिवर्सिटी में आप सौ दो सौ रुपये आपका जो टोकन वगैरह लेंगे और वहाँ पर आपको जो जो ओरिजिनल जो मार्कशीट है वो आपको प्रोवाइड करवा देगा। जो भी दो सौ दो सौ रुपये टोकन लगता है वो आपको वहाँ पर प्रोवाइड करवा दी जाएगी। और इसके साथ में और वो ओरिजिनल मार्कशीट आपको कहाँ पर लेके रिपोर्टिंग में आवश्यकता है जो पड़ेगी वहाँ पर आप लेके जाना है। लेकिन आपको अगर अभी तक आपके पास वो नहीं है अभी, तो एक बार आप जो बाईस हज़ार रुपये की जो फीस भरते हैं ना, उसके साथ में आप जो नेट वाली जो इंटरनेट वाली जो मार्कशीट है तो उसको आप वो लगा सकते हैं। तो उसके में आपको कोई भी प्रकार की किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आपकी नहीं आने वाली है। तो ये आपकी इन्फॉर्मेशन थी। और टू ईयर वालों की भी यही है, जिनकी जैसे मार्कशीट तो दो साल जो फोर ईयर वाले हैं उनकी सभी की आ चुकी है कक्षा में, सॉरी स्कूल में आ चुकी है, तो वहाँ से आप प्राप्त कर लेना। और माइग्रेशन टीसी भी आप साथ में लेकर के रिपोर्टिंग करने के लिए जाए तब आपको लेकर के जाना है। अगर किसी भी प्रकार का कोई करेक्शन वगैरह अगर आपको करवाना है, ठीक है, तो पीटीटी से संबंधित तो आपको यहाँ पर जो ये व्हाट्सअप नंबर दिख रहे हैं दोस्तों बानवे सोलह अठहत्तर उनचास इक्यावन, ये जो दिख रहे हैं यहाँ पे ग्रीन जो है ना इस पट्टी में देख रहे हैं, इस पट्टी में जो आपको नंबर दिख रहे हैं इसके ऊपर आप व्हाट्सअप मैसेज भी कर सकते हैं। और यहाँ पर ईमेल आईडी भी देखी हुई है, इसके ऊपर आप ईमेल भी कर सकते हैं और उनसे अवगत करवा दीजिएगा। अगर आपका कोई भी करेक्शन वगैरह करवाना है तो आपको घबराने की आवश्यकता नहीं है, तो यहाँ पर आप करेक्शन भी उनसे करवा सकते हैं। जो भी फीस वगैरह लगती है वो उनकी जो क्या इनका ये क्राइटेरिया रहता है वो वहाँ से आप फिक्स कर सकते हैं, ठीक है।
अगला नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए हमें कमेंट कर देना। अगर आपका किसी भी प्रकार का कोई क्वेश्चन वगैरह है तो हमें कमेंट कर सकते हैं। और जो आपको रिपोर्टिंग के लिए 16 डॉक्यूमेंट तैयार करके लेके जाना है, अगर आपने वो 16 डॉक्यूमेंट अगर आपके पास नहीं है तो आपका एडमिशन रद्द भी हो सकता है। और वो 16 डॉक्यूमेंट कौन सा है उसकी लिंक वीडियो की इसी, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और यहाँ पे आई बटन में आपको दिख रही है, यहाँ पे आई बटन के ऊपर क्लिक करके आप वो वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट दोस्तों राजस्थान बी जो अपने पीटीटी और बीएसटीसी से संबंधित अब हम नेक्स्ट वीडियो लेके आएंगे दोस्तों राजस्थान बीएड 2 इयर्स और 4 इयर्स रेगुलर वर्सेस डोनेशन दोनों के बारे में, यानी अगर आपको रेगुलर जाना है या डोनेशन देना है उनके बारे में हम आप कंप्लीट वीडियो लेकर आएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं किसी और एक नेक्स्ट वीडियो के साथ में, तब तक के लिए आप सभी को धन्यवाद।